सब्सक्राइब किजिए टुटोरियल उनिवर्ज और दबाएए बेल आइपॉन लेटिस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने वेलकम गाइज वेलकम तु टुटोरियल उनिवर्ज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फेस्बूक केकाउंट को हमेशा के लिए यह टेंप्रोरी डिएक्टिवेट डिलीट कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको फेस्बूक अपने लॉग इन करना है फेस्बुक लॉग इन करने के बाद आपको नोटिफिकेशन के बगल में ट्री करसर वाला शाइन जो आपक क्लिक करनी है उस पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करनी है और स्क्रॉल करने के बाद आपको एक सेटिंग देखेगी वहाँ पर एकॉंट सेटिंग जो की डाटा सेवर के नीचे होगी तो आपको एकॉंट सेटिंग पर क्लिक करनी है और एकॉंट सेटिंग पर क्लिक कर ге बाद आपको डिय अक्टउटेविट वाला option चुनना है, जो account के right side में होगा आपको उस पर क्लिक करने के अस पर क्लिक करने के बाद, आपका password पूछा गाएगा यह आपका password क्या है, तो आपको simple से अपना password in unlimited करना यह, आपना password पाबर यह ए पास्वर्ट डालने के और आपको शिंपल कंटिन्यु करना है और कंटिन्यु करने के बाद आपके पास अपस्टन आएगा कि आप अपना Facebook एकांट क्यों रिलीट करना चाहते हैं और क्यों डियक्टिवेट करना चाहते हैं। अगर आप temporary करना चाहते हैं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, या छे दिन, साथ दिन, इतना के लिए, तो आपको सबसे उपर वाले पर क्लिक करना है, या आपके बास कोई और एकांट है, या इसलिए आप अपना दूसरा एकांट डिलेट करना चाहते हैं, तो आपको दूसरे दूसरे फ्यूचर में कोई ईमेल या मैसेज चाहिए, तो ठीक है, अगर नहीं चाहिए, तो आपको आपको अप्त और पर टिक लगा देनी है, तो यह आप टिक लगाने के बाद आप यहां पर सबसे निचे होगा डिएक्टिवेट, तो आपको उस पर सिंपल सा क्लिक करना और उस पर क्लिक करने के बाद आपका एकान जो है वो डियक्टिवेट हो जाएगा तो यह थी एकान फेस्बूक एकान डियक्टिवेट करने के वारे में ट्रीप और भी बहुत सारी टिप्स और ट्रिक जाने के लिए प्लीज सब्सक्राइब किजिए हमारे चैनल को और दवा यह बेल आइकान हमारे वीडियो लेटेस सबसे पहले पाने के लिए थैंक्यू गैस